हाय फ्रेंड्स, ये मेरे पास battery है सिक्स वोल्ट फोर एच का battery है और ये बहुत दिन से रखा हुआ था, अभी ये वर्क नहीं कर रहा है। तो अभी जो ये वर्क नहीं कर रहा है तो किस टाइप से बिहेव किया कर रहा है, इसका क्या सिम्टम्स है, फिर इसे हम चार्ज करेंगे तो उस charging समय में इसका क्या बिहेव behaviour है, ये करंट ले रहा है या फिर नहीं ले रहा है, फिर charging के बाद किस टाइप से ये बिहेव करता है, मैं आज के वर्कशॉप में मैं आपको सारा चीज़ बताऊंगा और इसे किस तरीक़ा से चार्ज करना है और सही करना है, आज के वीडियो में आपको सारा चीज़ बताऊंगा। आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। आपके घर में यदि damage battery होगा तो आप उसे रिपेयर कर सकते हो बड़े आसानी से। तो सबसे पहले मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखा दे रहा हूँ। तो मल्टीमीटर को हम मल्टीमीटर को डीसी रेंज पर डाल के इसका वोल्टेज चेक करते हैं तो फोर पॉइंट थ्री वोल्ट आ रहा है। ये सिक्स वोल्ट का battery है लेकिन फोर पॉइंट थ्री वोल्ट आ रहा है, यानी कि इसमें वोल्टेज है अभी। और अभी हम मल्टीमीटर के द्वारा शॉर्ट सर्किट इसका करंट भी चेक करेंगे, लेकिन उससे पहले हम इस पर एक एलईडी बल्ब जला के देखेंगे, मोटर भी चला के देखेंगे इससे क्या चलता है या फिर नहीं चलता है। अभी हम पहले शॉर्ट सर्किट करते हैं। देख सकते हो जब शॉर्ट सर्किट करते हैं तो ये ज़रा भी स्पार्क नहीं कर रहा है। ये फोर वोल्ट का है और फोर ए एच का battery है, तो इसमें हाई स्पार्क होना चाहिए। अभी इसमें जो करंट का फ्लो होना चाहिए बहुत ही ज़्यादा होना चाहिए, जिससे कि वायर जल जाना चाहिए, लेकिन इसमें ज़रा भी अभी स्पार्क नहीं हो रहा है। तो मैं आपको इस एलईडी बल्ब को जला के दिखाता हूँ। फोर वोल्ट है और इसका एम्पियर ज़्यादा है, तो ये एलईडी बल्ब अभी फ्यूज हो, हो जाना चाहिए। जब हम इस एलईडी बल्ब को जलाते हैं तो आप देख सकते हो ये जल रहा है, यानी कि इसमें करंट का फ्लो हो रहा है, वोल्टेज तो शो हो रहा है, करंट का भी फ्लो हो रहा है, लेकिन बहुत ही कम हो रहा है। यदि इस ये battery यदि अभी सही रहता तो ये जो एलईडी बल्ब है वो फ्यूज हो जाता। चलिए मैं आपको शॉर्ट सर्किट इसका करंट चेक करके दिखाता हूँ। तो इसका पिन हमें चेंज करना होगा करंट को चेक करने के लिए। चलिए आप देख सकते हैं, आप देखो इसका जो करंट जो इसमें फ्लो हो रहा है जीरो पॉइंट फोर थ्री हो रहा है, यानी कि बहुत ही कम करंट फ्लो हो रहा है, बहुत ही कम। जैसा कि आप देख रहे हो इसमें बहुत ही कम करंट का फ्लो हो रहा है। चलिए अब हम इस पर एक मोटर चला के देखेंगे। जब battery बहुत दिन से रखा हुआ रहता है और वो वर्क करना बंद कर देता है तो आपको वोल्टेज शो होगा, करंट तो नहीं के बराबर शो होगा, एलईडी बल्ब सब छोटा छोटा एलईडी बल्ब सब जलेगा और मतलब ज़रा भी हैवी लोड चलाओगे मोटर वगैरह तो वो नहीं चलेगा। चलिए मैं आपको अभी इस पर मोटर चला के दिखाता हूँ, ये मोटर चल पाता है या फिर नहीं चलता है। उसके बाद हम इसे चार्ज करके देखेंगे। तो अभी हम इस battery पे इस मोटर को चला के देखते हैं, ये मोटर चल पाता है या फिर नहीं चल पाता है। ये जो मेरा मोटर है इसी के ऊपर गियर लगा हुआ है, गियर मोटर है। जब ये रोटेट करेगा तो धीरे धीरे ये रोटेट करेगा, लेकिन आप देख सकते हो ये मोटर ज़रा भी रोटेट नहीं कर रहा है, यानी कि ये जो battery है वो डैमेज हो चुका है, इसे हमें रिपेयर करना होगा, सही करना होगा। तो ये जो battery बहुत दिन से रखा हुआ रहता है तो इस टाइप का बिहेव वो करने लगता है। तो उसे किस टाइप से हम इसे चार्ज करें, ये जो है सिक्स वोल्ट का battery है, तो इसे चार्ज करने के लिए हम आठ वोल्ट दे सकते हैं या फिर आठ नौ वोल्ट तक दे सकते हैं। लेकिन यदि उससे ज़्यादा वोल्ट दोगे तो ये battery ख़राब होने का चांस रहता है। छः वोल्ट का battery है तो सेवन एट वोल्ट तक आप इसे दो। और इसके ऊपर भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हो इस पर charging का वोल्ट लिखा हुआ है six point seven volt, seven point two volt लिखा हुआ है इस पर, मतलब कि इसमें इतना वोल्ट दो तो ये आप आसानी से आराम से चार्ज होगा और ये लंबे समय तक चलेगा। तो ये अभी वर्क नहीं कर रहा है। जब हम इस पर सेवन सेवन वोल्ट दिए जो इसमें लिखा हुआ है तो ये बहुत देर से हम इसे चार्ज करने की कोशिश किए लेकिन ये चार्ज नहीं हुआ। तो इसे एक्चुअल में चार्ज करने के लिए इसे हमें हाई वोल्ट देना होगा, यानी कि छः वोल्ट का battery है तो अठारह वोल्ट दे सकते हैं, बारह वोल्ट दे सकते हैं, मतलब कि दुगुना तीन गुना वोल्ट देना होगा।
और आपने इसका बिहेवियर तो देख ही लिया, यानी कि इसमें वोल्ट शो होगा, करंट बहुत ही कम फुल होगा, छोटा छोटा चीज़ एलईडी बल्ब सब जलेगा और थोड़ा भी हैवी लोड नहीं चलेगा इस टाइप के कंडीशन में। अब ये मेरे पास एक चार्जर है जो कि बारह वोल्ट, बारह तेरह वोल्ट ये आउटपुट देता है, इससे हम इसे चार्ज करेंगे। और ये दो एम्पियर का है, दो या एक एम्पियर का है, आप देख सकते हो। अब इसका वोल्ट देखो thirteen point eight one, thirteen point nine two, मतलब कि अक्रॉस फोर्टीन वोल्ट तक है, थर्टीन पॉइंट नाइन टू। तो चलिए अब हम इसे पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगाएंगे और और नेगेटिव को नेगेटिव में लगाएंगे और लगा के लगभग दस पंद्रह मिनट तक हम इसे छोड़ देंगे चार्ज होने के लिए। इसे हम इस तरीक़ा से लगा देंगे और लगा के छोड़ देंगे। तो हम क्या करते हैं, पहले पहले उससे पहले हम चेक कर लेते हैं, अभी charging का समय है तो charging समय में ये चार्ज हो पा रहा है या फिर नहीं हो पा रहा है, तो हम मल्टीमीटर के द्वारा चेक करेंगे। तो हम इसको करंट के रेंज पे डाल देंगे, एम्पियर के रेंज पे, और इसे हम चेक करेंगे। एक किसी भी एक वायर को हम लगा देंगे, निगेटिव को लगाना होगा तो निगेटिव को निगेटिव में लगा देंगे और पॉजिटिव को लगाना है यदि वायर तो पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगा देंगे। तो हम क्या कर रहे हैं, निगेटिव वायर को battery के निगेटिव में लगा रहे हैं, चार्जर का जो निगेटिव वायर है उसे battery का निगेटिव में लगा दिए। अब हम यहाँ पे सीरीज में लगाएंगे इस मल्टीमीटर को, तो यहाँ पर करंट शो होगा। आप देख सकते हो यहाँ पर करंट शो हो रहा है, वन पॉइंट कुछ एम्पियर शो हो रहा है, लेकिन ये ब्लिंक कर रहा है। लेकिन एक्चुअली ये ब्लिंक क्यों कर रहा है वो तो मुझे भी नहीं पता। यदि आपको पता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। ये इसका जो एम्पियर शो हो रहा है charging के समय वो ब्लिंक हो रहा है, ये एक्चुअल में क्यों हो रहा है मुझे नहीं पता। यदि आपको पता है तो आप प्लीज़ प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। लेकिन ये charging के समय आप देख सकते हो ये करंट ले रहा है, इसका मतलब ये चार्ज होना शुरू हो चुका है। तो अब हम इस, इस दोनों इस वायर को भी इसमें लगा देंगे और लगभग दस पंद्रह मिनट तक इसे छोड़ देंगे। और इसे लगाने के बाद मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा। पहले हम इसका वोल्टेज, अभी मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करता हूँ और इसमें battery में लगा के उसके बाद वोल्टेज चेक करेंगे तो भी आपको पता चलेगा कि आपका battery charge हो रहा है। यदि आपको करंट ले रहा है तभी battery charge हो रहा है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जो वोल्टेज हो रहा है इस चार्जर में थर्टीन पॉइंट नाइन टू वोल्ट हो रहा है, थर्टीन पॉइंट नाइन टू देख सकते हो, thirteen point nine two, thirteen point nine three. अब जब हम इसमें लगाते हैं तो ये वोल्टेज कम हो रहा है, इसका मतलब मेरा battery करंट ले रहा है, वोल्टेज को रिड्यूस कर रहा है, यानी कि मेरा battery charge हो रहा है। तो ये मैंने आपको दो तरीका बताया, आपकी वोल्टेज यदि रिड्यूस हो रहा है तब भी आपका battery charge हो रहा है, और करंट कम, सॉरी करंट ले रहा है सीरीज में लगाने के बाद तब भी आपका battery charge हो रहा है, यानी कि आपका battery सही हो सकता है। ये जो चीज़, ये जो मैं अभी बताया हूँ ये आप छोटे सेल के साथ भी कर सकते हो। लिथियम आयन battery जो होता है थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट का, या फिर मोबाइल का battery होता है थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट का, उसके साथ भी आप कर सकते हो। यदि आपका वोल्ट सॉरी आपका battery जो है वो वर्क नहीं कर रहा है, वोल्टेज शो नहीं हो रहा है, तो आप उसे कर सकते हो। यदि वो सही होना होगा, यदि battery सही रहेगा तो आपका सही हो जाएगा। लेकिन थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट है तो उसमें लगभग नौ वोल्ट दस वोल्ट दे सकते हो, लेकिन इतना ज़्यादा देर नहीं देना, लगभग एक मिनट या फिर थर्टी सेकंड देना उसमें। लेकिन इसे हम पंद्रह, लगभग पंद्रह मिनट तक इसे हम चार्ज किए हैं अभी। तो चलिए अब हम इसका वोल्टेज भी चेक करेंगे, करंट भी चेक करेंगे, मोटर भी चला के देखेंगे। आप देख सकते हो, सॉरी अभी ये जो मल्टीमीटर है वो मल्टीमीटर का जो वायर है वो करंट पे लगा हुआ था। अब इसे हम वोल्टेज में लगा देते हैं। अब हम इसका वोल्टेज चेक करेंगे।
आप देख सकते हो वोल्टेज। अभी मेरे battery में चार्जर भी लगा हुआ है और चार्जर थर्टीन वोल्ट का है, लेकिन उसके बावजूद जब हम इसका वोल्टेज चेक करते हैं तो ये फोर पॉइंट सेवन वोल्ट दिखा रहा है, यानी कि मेरा battery चार्ज हो रहा है और बहुत ही स्पीड में चार्ज हो रहा है। तो चलिए अब हम इसके वायर को निकाल दिए, अब हम इसे चार्ज करके सॉरी इसका हम वोल्टेज चेक करते हैं। वोल्टेज देख सकते हो फोर पॉइंट फाइव वोल्ट है, अभी फोर पॉइंट सेवन वोल्ट था, यानी कि मेरा battery सही है और ये चार्ज होना शुरू हो चुका है। अब जो हम इसे चार्ज करेंगे तो ये तो ये अच्छे से चार्ज होगा। हम ट्वेल्व वोल्ट से हम इसे चार्ज नहीं करेंगे, अब हम इसे सेवन वोल्ट से या फिर एट वोल्ट से चार्ज करेंगे। और अब हम इसका करंट चेक करते हैं। देखो battery का आप देख सकते हो battery का जो करंट है, अब इसे करंट के रेंज पे डाल दिए और इस इसका battery देखो, battery का करंट देखो आप, देखो ये ये जो मल्टीमीटर है ये टेन टेन एम्पियर तक मेजर कर सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा ये एम्पियर आ रहा है, इसलिए ये शो नहीं हो रहा है। इससे पहले मैंने जब जब ये battery को चार्ज नहीं किया था तभी आपने देखा zero point four something zero point four something current दिखा रहा था, अभी टेन एम्पियर से ज़्यादा ज़्यादा हो रहा है। इसका मतलब मेरा battery सही है और ये वर्क करना शुरू हो चुका है। अब देखो जब हम इसे सीरीज में अभी लगाते हैं तो अभी भी ये करंट करंट को शो कर रहा है, यानी कि मेरा battery चार्ज हो रहा है, मतलब मेरा battery अभी सही हो चुका है। तो अभी भी ये इस इस टाइप से ये सिम्टम्स देता है, इस टाइप इस टाइप का कंडीशन है इसमें। अब हम इस इसी battery से हम इस मोटर को चलाएंगे, तभी ये मोटर ज़रा भी नहीं चला था। अभी हम इस मोटर को चला के देखते हैं ये चल पाता है या फिर नहीं चल पाता है। ये जो मोटर है वो ट्वेल्व वोल्ट पे वर्क करता है सही से, और इसके ऊपर गियर लगा हुआ है, तो गियर लगा हुआ है इसीलिए ये बहुत ही कम स्पीड में रोटेट करेगा। ये आप देख सकते हो ये अच्छे से ये, ये जो मोटर है ये बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है। लेकिन स्टार्टिंग में जब हम इसमें मोटर लगाए थे तो वो ज़रा भी नहीं चल रहा था। तो हेलो फ्रेंड्स, आज के वर्कशॉप में मैं आपको बताया यदि आपका battery डैमेज हो जाता है, ख़राब हो जाता है, बहुत दिन से रखा रखा, तो आप उसे कैसे रिपेयर कर सकते हो, कैसे ठीक कर सकते हो। यदि आपको कुछ नहीं समझ में आया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम क्योंकि हम अपने चैनल पर इसी टाइप का टेक्निकल वीडियो लाते रहते हैं। और आप देख सकते हो अभी जो हम इसको शॉर्ट करते हैं तो ये हल्का हल्का स्पार्क करता है। अभी आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन हम अभी जो शॉर्ट किए इसमें हल्का हल्का स्पार्क कर रहा था।